नमस्कार आप दिख रहे हैं दिलल लंटॉप मैं उपासना सलमान खान सोचल मीडिया पर तस्वीर डालते रहते हैं हाल ही में उन्होंने एक ऐसी फोटो डाली जिसकी वज़े से वो बुरी तरीके से ट्रोल हो गए सलमान ने किसानों के सम्मान में एक तस्वीर डाली जिसमें उनकी शरीर पर मिट़ी मिट़ी दिख रही है और ऐसा लग रहा है जैसे खेती करके ठक कर बैठे हुए हूँ इस तस्वीर को सलमान खान ने caption दिया सभी किसानों का सम्मान है इसी तस्वीर पर लोगों ने उने ट्रोल कर दिया सबसे बड़ा मुद्दा ये बना कि सलमान खान के पूरे शरीर पर मिट्टी तो है लेकिन हथेलिया एकदम सूखी है इसलिए लोगों को ये लगा कि ये picture जो है ये fake अब ऐसे में एक यूजर ने लिखा कि आपने अपने चेहरे पर मिट्टी लगा लिया लेकिन अपने पैरों को भूल गए एक यूजर ने लिखा मिट्टी शरीर पर लगा लेने से कोई किसान नहीं हो जाता इसको समझाओ कोई ऐसे किसानों का अपमान मत करो वो मेहनद जरूर करते हैं मिट्टी में जरूर रहते हैं लेकिन कभी किसी का बुरा नहीं सोचते ये बंदा ऐसे किसानों का अपमान कर रहा है कभी खेत में धान लेकर फोटो क्लिक करवा रहा है तो कभी ऐसे कर रहा है एक यूजर ने लिखा इतनी मिट्टी उन बैलों को भी नहीं लगती जो धान जोतेवक्त हल चलाते हैं अब इस सीन में फिल्मों के मिट्टी वाले सीन भी कहां पीछे रहते हैं तो यूजर ने वो भी डाले एक यूजर ने नायक फिल्म के अनिल कपूर का ववला शॉट डाल दिया जिसमें वो मिट्टी में लट्पत दिख रहे हैं और लिखा कि सभी किसानों के सम्मान में पिर हमारे साथ ही मुबारक ने भी एक फोटो डाली सल्मान कान के इसी ट्वीट के जवाब में उन्होंने खिलाडियों का खिलाडी फिल्म के गाने का स्वीन्शॉट पोस्ट कर दिया जिसमें रेखा और अक्षे कुमार भी मिट्टी से लिलिपे बुते दिख रहे हैं कि वो बोले कि आज तक कभी घुटनों के ऊपर मिट्टी नहीं लगी आप क्या साप के बिल के अंदर खेती करने गए थे क्या भाई एक ने लिखा पब्लिसिटी के लिए इतनी महनत एक यूजर ने लिखा हम किसान हैं लेकिन कभी ऐसी मिट्टी नहीं लगी फोटो लेने के लिए ऐसी ही लगाली मिट्टी गजब एक ने लिखा ऐसे तो हमारे यहां के किसान भी गंदे नहीं होते एक यूजर ने लिखा सल्मान भाई मैं भी गया था खेत में मिट्टी तो थोड़ी बहुत लगती है पैर में आपने तो मिट्टी से मालिश कर रखी है इस तरह के कई सारे कॉमेंट सल्मान खान की फोटो पर आ रहे हैं दरसल सल्मान खान इस वक्त खेती कर रहे हैं हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि इस पोस्ट के पहले भी उन्होंने एक पोस्ट डाला था जिसमें वो खेत के बीचो बीच खड़े दिख रहे हैं का अप्शन दिया था दाने दाने पर लिखा होता है खाने वाले का नाम जै जवान जै किसान सल्मान लॉकडाउन लगने के बाद से ही पनवेल में अपने फार्म हाउस में है वहाँ वो खेती कर रहे हैं चायद दो गाने भी वहीं पर शूट कर चुके हैं सल्मान खान के आखरी फिल्म जो थी वो दबंग 3 थी उनकी रादे और Most Wanted भाई अभी आने वाली है बाकि आपको इस ख़बर के बारे में कुछ कहना है वीडियो के बारे में कुछ कहना है तो ज़रूर आप comment box में लिखें बाकि से नमान लिगत की और ख़बरों के लिए यही रहें